Hello friends, welcome to Kiran's cooking zone. Friends, आज की वीडियो में आप आलू का हलवा बनाना सीखेंगे। इसे आप व्रत में खा सकते हैं या फिर कभी भी बनाकर खा सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, तो देर ना करते हुए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। आलू का हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के बॉयल आलू लिए हैं। आलू आप कोई सी भी ले सकते हैं। एक ग्रेटर से इसे ग्रेट कर लेंगे। अगर इसे आप व्रत में बनाकर खाते हैं तो ये आपको एनर्जी देगा, भूख भी कम लगेगी। आलू यहाँ पर ग्रेड हो गए हैं तो इसे साइड में रखते हैं और चलते हैं गैस की तरफ। गैस ऑन करके कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच देसी घी। जब घी गर्म हो जाए तब इसमें डाल देंगे सात से आठ बारीक कटे बादाम और इसे हल्का सुनहरा होने तक भून लेंगे। बादाम को भूनकर हलवे में डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहें तो बिना भुने भी इसे डाल सकते हैं, जिस तरह से आपको पसंद हो। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप अपने पसंद के और भी ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इसी घी में कद्दूकस किया हुआ आलू डाल देंगे और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर लाइट गोल्डन कलर आने तक भून लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक करना और इसे फैमिली फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। ये बिल्कुल फ्री है। यहाँ पर आलूओं के ऊपर बहुत ही अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। आलूओं ने घी को भी रिलीज़ कर दिया है। अब इसमें डाल देंगे एक कप दूध, वन फोर्थ कप कद्दूकस किया हुआ नारियल, ये सूखा वाला नारियल है जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है। फ्राई किए हुए बादाम इसे भी डाल देंगे और दोनों को थोड़ा-थोड़ा मैंने बचा लिया है गार्निशिंग के लिए। वन फोर्थ कप इसमें डाल देंगे चीनी और सभी को अच्छे से मिक्स करते हुए चला लेंगे। आप इसमें अपने पसंद के और भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं और अगर आप व्रत में हरी इलायची खाते हैं तो हाफ चम्मच हरी इलायची का पाउडर भी आप इसमें डाल सकते हैं। उसका, उससे भी हलवे का टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाता है। अब इसे मीडियम फ्लेम पर बीच-बीच में तब तक हम चलाते हुए भून लेंगे जब तक कि दूध अच्छे से सूख ना जाए, हलवे से घी ना रिलीज़ हो जाए और हलवा कढ़ाई का तला ना छोड़ने लग जाए। मुझे हलवे में दूध डालने के बाद इसे पकाते हुए तीन मिनट हो गए हैं। ये तला भी छोड़ने लगा है। हलवा बनकर तैयार है। गैस को ऑफ कर देंगे और इसे एक बर्तन में सर्व कर लेंगे। इसे गर्मा-गर्म खाएं, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे आप व्रत में बनाकर खाएं या बिना व्रत के खाएं, ये आपको एनर्जी देगा। कैसी लगी आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye, thank you for watching.